Hello friends, good morning. जी दोस्तों, खास वीडियो लेकर आई है आज Sunita Sharmaplantlover आपके लिए। जी, आसानी से प्रोपगेट होने वाला, आसानी से लगने वाले इस medicinalplant के बारे में चलिए आपसे कुछ बात करते हैं। जी, medicinalplant है, इसे साइंस की लैंग्वेज के अंदर Bryophyllum plant कहते हैं और बहुत ही आसानी से प्रोपगेट हो जाता है ये। चाहे तो आप इसे बालकनी में लगा सकते हैं या किसी खेत में, फार्म पर, कहीं पर भी छोटे से छोटे पोट में लग जाता है और बड़ी से बड़ी जगह पर आसानी से सरवाइव करने वाला प्लांट है फ्रेंड्स ये। इसे हेमसागर प्लांट भी कहा जाता है और बहुत ही medicinalplant है। जिस तरह से हमने अजवाइन के फ़ायदे देखे कि अजवाइन इतना उपयोगी प्लांट है, उसी तरह से ये प्लांट भी बहुत ही उपयोगी है। अजवाइन के हमने फ़ायदे देखे कि ये अपच में काम करता है, सर्दियों में काम करता है, किसी तरह के टॉन्सिल्स हो जाते हैं, किसी तरह का दर्द होता है, दांत में दर्द होता है, यहाँ तक कि हमें स्ट्रेस फ्री रखने वाला ये अजवाइन का पौधा है। हमने अजवाइन के पौधे को लगाना पिछले वीडियो में सीखा था। अब चलिए हम इस patharchatta की बात करते हैं। ये एक प्रकार का क्रिसुला फैमिली का ही प्लांट है, क्रिसुला फैमिली का प्लांट है और सेकुलेंट टाइप प्लांट है। सेकुलेंट टाइप यानी हाफ सेकुलेंट है, जिसमें पानी इसके स्टेम में ऑलरेडी भरा रहता है। देखिए आप इसके स्टेम को देखिए, थोड़ा सा गद्दीदार होता है और इसको लगाना देखिए कितना इजी है। मैं इसको कट करूँगी, देखिए ऐसे कट कर दिया और इसके बस खाली ये मिट्टी में ऐसे गिर जाता तब भी इस, इससे पौधे उग जाते हैं। जी, एक नहीं बल्कि कई सारे पौधे उग जाते हैं। जितने जितने ये कट्स होते हैं इसकी लीव्स के ऊपर उतने उतने पौधे आप देख सकते हैं। तो बहुत ही आसानी से प्रोपिगेट होने वाला प्लांट है। और इसके मेडिसिनल इम्पोर्टेंस की बात करें तो हम आप सुन करके ही हैरान हो जाएंगे कितना medicinalplant है ये। बहुत ही मतलब क्वालिटी वाले गुण इसमें रहते हैं। सेकुलेंट टाइप प्लांट है, बस इसमें एक लिमिट में पानी देना होता है। और पथरी के लिए तो ये रामबाण इलाज है। kidneystone हो तो बस आप, मैंने ये देखा है कि जो लोग ऑपरेशन के लिए जा रहे होते हैं वो भी रुक जाते हैं इस प्लांट के सेवन से। जी हाँ, उनका kidneystone निकल जाता है। आपको करना क्या है इसके लिए वो भी हम बताएंगे। और बीपी को भी कंट्रोल करने वाला पौधा है ये। हार्ट में भी फ़ायदा करता है, किसी तरह की हार्ट डिसीज हो तो भी ये फ़ायदा करने वाला है। जी, तो बहुत से गुण पाए जाते हैं इसमें, यहाँ तक कि एंटी फ्लेमेंट्री गुण होते हैं इसमें, जो कि किसी तरह का सूजन हो, कोई दर्द हो तो भी राहत मिलता है। एंटी फंगल होता है ये प्लांट। और किसी को पेशाब नहीं आता हो, पेशाब यूरिन रुक रुक करके आता हो तो भी ये प्लांट जो है यूरिन की क्वांटिटी को बढ़ाता है। किसी तरह का स्टोन हो तो भी निकल जाता है। अब इसको काम में कैसे लेना है? पत्तों के रस को गुनगुने पानी में निकाल लें, यानी गुनगुने पानी के अंदर मिक्स करके आप काम में ले सकते हैं। दो तीन पत्तों का सेवन उपयोग सही रहता है। वैसे देखा जाए सब्जियों में उबाल करके भी काम में ले सकते हैं आप, सलाद की तरह भी खा सकते हैं, किसी भी तरह से खा सकते हैं। दो पत्ते से लेकर के तीन पत्ते तक प्रतिदिन आप इसका सेवन करते हैं तो किसी भी तरह की पथरी हो या आपके पेशाब में जलन रहती हो तो उपयोगी है। यहाँ तक कि अगर किसी को पुराना कोई फोड़ा फुंसी है जिसमें पस पड़ गई है तो उसको भी ये ठीक करने वाला है। हेडेक को भी ठीक करने वाला है। माइग्रेन, माइग्रेन में भी बहुत काम वाला ये पौधा है। तो वैसे इसको जख्म हयात कहते हैं, जख्म हयात यानी जख्म को ख़त्म करने वाला। मोच में, जख्मों में बहुत उपयोगी होता है। उस समय आप इसके पत्ते को गर्म कर लें थोड़ा सा तवे के ऊपर या आँच के ऊपर और उसको बांध लें तो किसी भी तरह का दर्द हो, जख्म हो, वो ठीक हो जाता है। मात्रा की बात करें तो दो तीन पत्ते प्रतिदिन सेवन ठीक रहता है। तो बहुत उपयोगी है फ्रेंड्स ये पौधा। इस तरह के पौधों को हमें अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। और जो है अगर आप इसे डायरेक्ट खा सकते हैं तो ठीक है, मतलब खाली पेट खा, सेवन करने से इसका अच्छा रिजल्ट आता है। देखिए इसकी लीव्स कुछ कुछ अजवाइन के पौधे से मिलती हैं। ये पास में मैंने अजवाइन का पौधा लगा रखा है, अजवाइन के पौधे से इसकी लीव्स मिलती है, लेकिन मूलतः ये अजवाइन है नहीं। आप इसको थोड़ा सा देख सकते हैं कि कैसे लगता। तो फ्रेंड्स अगर आप इसके फ़ायदे सुन लेंगे पूरे तो बस आज ही आपकी इच्छा होगी कि आप इतने बेहतरीन इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड कीजिए। और भी इस तरह के वीडियो देखने के लिए आप जुड़े रहें हमारे चैनल पर। जय हिंद, जय भारत।